हेलो फिरिंट्स, आव आम वेलकम टू आला फ्यूद माई यूटूब चैनल अखिलेस एजूकेशन सेंटर दिसी जखिलेस कुमार आप सभी का स्वागत है हमारी यूटूब चैनल अखिलेस एजूकेशन सेंटर पर दोस्तों हम लोग क्लास लेवन्द के भौति विज्ञान को पढ़ रहे थे और एक सिरीज के माध्यम से पढ़ रहे थे तो आज उसी सिरीज में आगे बढ़ते हुए हम लोग अपने टॉपिक पर पहुँझे हैं जिसका नाम है घरसान इसके पहले के सभी टॉपिको को आसानी से कंप्लीट कराया गया है आसान भासा में तो आप लोग जो भी वीडियो को नहीं देके हैं वो प्लेलिस्ट में जाकर पूरा वीडियो पढ़ा हुआ है देख लीजिए और आज अपना एक नया टॉपिक स्टार्ट होने माला है अ जो लोग चैनल पर नहीं है चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर लेंगे चलिए स्टार्ट करते हैं तब तक एक बार आप लोग कमेंट करके बता दीजिए क्या वीडियो और वाइस क्वालिटी किलियर है या नहीं एक बार जल्दी से कमेंट करके बताईए उसके बाद फिर कि सिदेरी के हम लोग सुरुगात करते हैं घरसाण किसे कहते हैं तो आप लिखेंगे कि जब दो संपर्क सता है एक दूसरे के ऊपर फिशलती हैं तो उनके गती का विरोध होता है यानि कि एक दूसरे के ऊपर गती करती है तो उनके सापेच्छी गती का विरोध होता है और य ये गुण घरसन कहलाता है वस्तमों का या गुण क्या कहलाता है घरसन जैसे दो वस्तमें जब एक दूसरे के उपर फिशलती है तो उनके सापेच्छिक गती का विरोध होता है या गुण घरसन कहलाता है यही लिखना है कि जब दो संपर्क सता एक दूसरे के उपर फिशलती उनके साथ पेच्छी गती का विरोध होता है जब दो संपर्क सता है अब लोग साथ में लिखते चलिए दो संपर्क सता है एक दूसरे के उपर एक दूसरे के उपर फिसलती है फिसलती है तो उनके साथ पेच्छी गती का विरोध होता है उनके साथ पेच्छी गती का विरोध होता है जब दो संपर्क सता एक दूसरे के उपर फिसलती है तो उनके साथ पेच्छी गती का विरोध होता है और इसे ही हम लोग क्या नाम देते हैं घरसन इसे ही घरसन कहते हैं एक उधारान से समझे जैसे आप मालेजी साइकल चला रहे हैं और साइकल का पैडल लग मारना छोणते हैं तो कुछ समय के बाद साइकल रुख जाता है क्यों क्योंकि संपर्क सता की बात हो रही है तुछ सडक और पहिया का टायर एक दूसरे के संपर्क में रहते हैं और उनके सापेच्छी गती का विरोध होता रहता इसी कारण कुछ समय के पस्च्यात पहिया अपने आप रुख जाता है तो यह हो जाता है कि जब दो संपर्क सता एक दूसरे के उपर फिशलती है दुनके साफेची गती का विरोध होता है और इसे ही घरसन कहते हैं अब घरसन बल क्या होता ये तो आपका घरसन हो गया घरसन बल तो इन्हीं पर्तों के बीच एक बल कारे कर रहा है आप क्य हारसन बल संपर्क सतहों के मद्यलगने वाले साप चिक बल को या साप चिक विरोधी बल को घषण बल कहते हैं आप क्या होताएंगे संपर्क सतहों के संपर्ग सत्मों के मध्ध लगने वाले सापेच्छिक विरोधी बल को लगने वाले सापेच्छिक विरोधी बल को सापेच्छिक विरोधी बल को घरसन बल कहते हैं नोड करिएगा और आई थिंक आपको समझ में आजा होगा कि घरसन क्या होता है तो जब दो संपर्ग सत्वाइग दूसरे के उपर फिशलती हैं तो उनके सापेच्छिक गती का विरोध होता है और इसे घरसन कहते हैं सापेच्छिक विरोधी बल को घरसन बल कहते हैं अब आगे लिखिएगा घरसन तीन प्रकार के होते हैं घरसन तीन प्रकार के होते हैं कौन-कौन से कमेंट करके बताईए तीन प्रकार के होते हैं कौन कौन से तीन प्रकार है आप लोग जल्दी से कमेंट करके बताइए कि घरसन तीन प्रकार के कौन कौन से होते हैं तो तीनों नाम देखिए इस्थेतिक घरसन इस्थेतिक घरसन दूसरा होता है सीमान्त घरसन और गतिक घरसन दूसरा क्या है सीमान्त घर्षण और गतिक घर्षण घर्षण कितने प्रकार के होते हैं तो घर्षण आपके तीन प्रकार के होगे स्थेतिक घर्षण, सीमान्त घर्षण और गतिक घर्षण और आपका ये जो गतिक घर्षण है ये दो प्रकार का होता है एक होता है सरपी घरसन दूसरा लोटनिक घरसन ये आपका दो परकार का होता है एक होता है सरपी घरसन और दूसरा होता है लोटनिक घरसन तो आप पूरा बताएंगे कि जब दो संपर्क सता एक दूसरे के उपर फिशलती हैं उनके सापेच्छी गती का विरोध होता है और इसे जी घर्षण कहते हैं संपर्क सतों के मद्य लगने वाले सापेच्छी विरोधी बल को घर्षण बल कहते हैं और घर्षण तीन प्रकार के होते हैं स्तैतिक लांा जो डेख़ेए अब हम लोग पढ़ ते हैं जहां पर इस्थायतिक घर póण या होता है तो लेडिंग लिखीएगा सथायतिक भास इस्थायतिक का मतलब क्या होता है कि जो वस्तमे स्थ होती है उनके संपर्क सथा क्या करता है उसे ही लोग इस्थेतिक घर्षण कहते हैं देखिए इस्थेतिक इस्थेतिक आपको समझ में आ रहा इस्थित तो इस्थेतिक घर्षण क्या होता इस्थित यानि कि स्थिर वस्तुमों के संपर्क सत्वों के मध्य जो घर्षण कारे करता है उसे हम लोग क्या नाम देते हैं स्थेतिक घर् परसंड को जब वस्तु में विरामा वस्था में हूँ जब वस्तु में विरामा वस्था में हूँ तो उनके संपर्क सत्वों के उनके संपर्क सत्वों के मध्य लगने वाले घर्संड को या विरोधी बल को घर्संड को इस्थैतिक घर्संड कहते हैं क्या बताएंगे जब वस्तु में विरामा वस्ता में हो तो उनके संपर्क सत्वों के मध्य लगने वाले घर्संड को इस्थैतिक घर्संड कहते हैं और एक चीज आप जरूर याद रखिएगा तीनों घर्संड में जो सबसे ज्यादा होता है वह स्थैतिक घर्संड का मान ही है या सबसे ज्यादा कौन सा घरसण होता है तो क्या बताएंगे कि इस्थायतिक घरसण का मान सबसे ज्यादा होता इधर आप लोग नोट कर लिए उसको नोट करते रहेंगे इधर मिटा कर आपको आगे बता रहे हैं एक बार देख लिए जब दो संपर्क सता एके दूसरे के उपर फिसलती है तो उनके सापेच्छी गजिडी का विरोध होता है और इसे घर्सन कहते हैं सर्पी घर्सन और दोसरा लूती गर्सन और स्थेतिक घर्सन क्या होता है तो जब विरामा वस्ता में हो तो उनके संपर्क सपमों के मद्द लगने वाले घरसण को स्थायतिक घरसण कहते हैं और स्थायतिक घरसण का मान सबसे ज़्यादा होता है अब आप लोग इसको नोट करिए उसके बाद हम बगल में सीमान्त घरसण पर चर्चा कर रहे हैं बगल में आप इधर हेडिंग रिखिएगा सीमान्त घरसण क्या होता है तो आप लोग कमेंट करके बताएए क्या वास्तों में इसका कोई अस्तित्त है सीमान्त घरसण का कोई अस्तित्त है तो आप बताएंगे जो स्थायतिक घरसण होता है स्थेतिक घर्षण के अधिक्तम मान को सीमान्त घर्षण कहते हैं सीमान्त घर्षण कहते हैं स्थेतिक घर्षण के अधिक्तम मान को इसी का जो सबसे अधिक्तम मान मुता है यानि कि मैक्सिमम वहलू इसकी यह आपकी कहलाएगी यानि कि सीमान्त घर्षण स्थेतिक घर्षण के अधिक्तम मान को सिमान्त घर्षण कहते हैं और सिमान्त घर्षण का थोड़ा एक दो नियम है लिग लेजिए सिमान्त घर्षण का नियम सिमान्त घर्षण का नियम सबसे पहली बात तो ये कि जो सिमान्त घर्षण है सिमान्त घर्षन सत्मों के छेत्रफल पर निर्भर नहीं करता है क्या होता है कि सिमान्त घर्षन सत्मों के छेत्रफल पर निर्भर नहीं करता है ये सीमान्त घरसन का नियम है इसको याद रखियेगा कि जो सीमान्त घरसन है वो सतों के छेत्रफल पर निर्भर नहीं करता है और दूसरा सीमान्त घरसन सीमान्त घरसन तल की प्रकिती यनि कि जो नीचे का छेत्रफल है उसकी प्रकिती वो खुरदरा पन है कि चिकना है इस चीज पर सीमान्त घरसन निर्भार करता है तो आप बताएंगे तल की प्रकिती तल की प्रकिती यनि कि इसे आप कह सकते हैं खुरदरा या चिकना पर निर्भर करता है निर्भर करता है दो नियम आपको बताएगे कि सीमान्त घरसन सतहों के छेत्रपल पर निर्भर नहीं करता और दूसरा सीमान्त घरसन तल की परकीती पर निर्भर करता है कि तल कैसा खुर्दरा है या चिकना है और तीसरा आप यहां पर बताएंगे कि जो आपका स्थेतिक घर्षन होता अभिलंग प्रतिकरिया आर के अनकुर्मान पाती होता है स्थेतिक घर्षन अभिलंग प्रतिकरिया अभिलंग प्रतिकरिया आर के अनकुर्मान पाती होता है इसको हम समझा रहे हैं आप अभी एक काम करिए इस दो नोट को ही लिखे रिखिए इसको अलग से लिखिए कि इस तेतिक घर्षन जो होता है वो अभिलंग प्रतिकरिया की अनुकर्मान पाती होता है नीचे आपको दीख रहा हैं चलिए सब कुछ क्लिए रहे तो यहाँ पर बताएंगे कि स्थेथिक घरसंड को हम लोग लिखते हैं याफ यस से और कह रहा है कि अभिलंब प्रतिकरिया आर के अनुकर्मान पाती होता है तो या फियस वराबर मियू यस आर हो जाएगा या फियस वराबर क्या हो जाएगा मियू यस आर अब देखिए या फियस आपका है इस्थेतिक घरसाण आर है अभिलम प्रतिकरिया और मुवियस को हम लोग कहते हैं घरसन गुडांक तीनों चीज यहां पर लिख लेजिए जहां यह फियस क्या है तो आपका है इस थैतिक घरसन इस पर सवाले आएंगे स्तेटिक घरसंग और मुवियस क्या है तो बताएंगे कि ये घरसंग गुडांक है ये क्या है गरसंग गुडांक और आर क्या है तो आर है आपका अगली लंब प्रतिकरिया बल आप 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 सकते हैं अभिलम्ött प्रतिकिरिया R यह समझे मैं है कि इस्थेतिक घर्षण अभिलम्ग प्रतिकिरिया के अनकुर्मानूपाती होता है तो IFS respective R IFS बराबर ReefS R जहां IFS आपका इस्थेतिक घर्षण है ReefS आपका घर्षण गुडांक है और R क्या है अभिलाम्ब प्रतिकिरिया बल है और यहाँ पर जो यह है आपका एक अनकुर्मान उपाती नियतांक के रूप में भी आया है अगला आप लिखेंगे यही पर उपर की और चलिए यहाँ देख लेते हैं इतना समझ में आया या नहीं अगला इसी का अगला पॉइंट है जो आप नोट में लिख रहे है थे एक सिमान्त गर्षण का नियम पहला और दूसरा हो गया तीसरा चलिए देखते हैं तीसरा इस्थेतिक गर्षण का कोई अपना स्थित्त नहीं होता है कोई अपना अस्तितों नहीं होता है स्थैतिक घर्षन का कोई अपना अस्तितों नहीं होता है स्थैतिक घर्षन का अपना कोई अस्तितों नहीं होता है सीमान्त घर्षण में जो वस्तू होती है वो गतिसील होने की अवस्था में आ जाती है प्रन्तु गतिसील नहीं होती याद रखिएगा कि जो सीमान्त घर्षण होता है सीमान्त घर्षण में वस्तू गतिसील होने की अवस्था में आ जाती है पर तो गतिसील नहीं रहती है सीमान्त घर्षण की अवस्था में या सीमान्त घर्षण में वस्तु गतिसील होने की अवस्था में आ जाती है होने के वस्था में आ जाती है परांतु गतिसील नहीं रहती है इसको अच्छे से नोट कर लेते हैं उधर का आप लोग नोट करते हैं तब तक एक बार आप लोग कमेंट करके बताईए घरसन गुडांग को किसे प्रदर्शित करते हैं या फिर आपको यह बताया है कि इस्थेतिक घरसन अभिलंग प्रतिकिरिया आरक्यान गुर्मान उपाती होता है इसको जल्दी से लिख कर कमेंट बाक्स में लिख कर बताईए या इसी चीज़ को लिख कर जल्दी से सेर कर ये कमेंट बाक्स में इसको लिखकर सेर करें आगे आप लोग समझेएगा घरसन कोण क्या होता है तो शेर कर रहे हैं लिखकर या नहीं जल्दी से बताईए और एक बार सेशन को सेर कर देजिए जो लोग नहीं हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए इस्थैतिक घरसन और अभिलंग प्रतिकरिया के बीच के कोण को गरसन कोण कहते हैं परिमासा क्या होगी तो इस्थैतिक घरसन परिमासा क्या बनाएगे आप इस्थैतिक घरसन तथा अभिलंग प्रतिकरिया इस थैतिक घरसन तथा अभिलंब प्रतिकिरिया के बीच के कोण को क्या नाम देते हैं तो आप बताएंगे घरसन कोण कहते हैं इस थैतिक घरसन और अभिलंब प्रतिकिरिया के बीच के कोण को घरसन कोण कहते हैं नोट कर लेजिए कि इस थैतिक घरसन तथा अभिलंब प्रतिकिरिया के बीच के कोण को घरसन कोण कहते हैं से माल लेजिए चित्र से समझिए कि यह आपके अविलंब प्रतिक्रिया की दिशा और यह घरसन कोण की दिशा है अविलंब प्रतिक्रिया की दिशा कैपिटल आर है और यह आपका इस्थेतिक घरसन की दिशा है तो इस्थेतिक घरसन और अविलंब प्रतिक्रिया के बीच के कोण को अब क्या बोलते हैं तो इन दोनों के बीच का जो कोण होता है उसे ही हम लोग बोलते हैं ऐसे इन दोनों के बीच के कोण को क्या नाम देते हैं तो घरसाण कोण कहते हैं थीटा स्थेतिक घर्षन और अबलंग प्रतिकरिया के बीच के कोण को घर्षन कोण कहते हैं घर्षन कोण कहते हैं और ये वाला भी आपका क्या हो जाएगा याप यस ये वाला भी क्या हो जाएगा आर तो यहां से आपका यह कुछ इस प्रकार से चित्तर बना लेजिए गा और यहां पर हम आपको बताया गया कि जो स्थेतिक घर्षण और अब लंब पृतिक्रिया के बीज के कूण को घर्षण कूण कहते हैं तो इस प्रकार से निकालेंगे है हम तैन थीटा वराबर निकालें तो यहाँ पर दिखिए थीटा के लिए हम लोग देख रहे हैं तो आपका यहां हो जाएगा या फियस बटे आर या फियस बटे आर टैन थीटा बराबर क्या हो जाएगा या फियस बटे आर लंब बटे आधार इस वाले के लिए चर्चा कर रहें दखिए या फियस बटे आर लंब बटे आधार तो टैन थीटा बराबर आपका हो जाएगा या फियस और यह फ्यस को हम लोग क्या लिखते हैं, वताजिए, मूशय और बटे आर, इसके पहले यहां पर देखिए, यह फ्यस बड़ाबर मूशय और, तो मूशय और बटे आर, आपका यह और से और कड़ जाएगा, और 10 थीता बड़ाबर क्या आपका आजाएगा, ये आ गिया और थीटा बराबर टैन इन्वर्सि मुई या से आप लिख सकते हैं तो जहाँ थीटा आपका क्या है घरसन जहाँ थीटा घरसन कूण है आपका थीटा आपका घरसन कूण हो जाएगा जहाँ थीटा या तैन थीटा घरसन कूण है समझ में आ गिया या नहीं तैन थीटा बराबर लंग बटे आधार लंग बटे आधार और एफेस बराबर मुई या सार आर से आर कड़ गया तैन थीटा बराबर मुई यास और मुई यास को आप क्या नाम देते हैं तो मुई या आपका घरobile उंक और थीटा satay 10 तीटा क्या है तो इसको नोड कर लेए तुक तो टेकक एक ुश्यन हम लोग थोड़ा सा अबहल में लगा लेते हैं- ακल KEVカ रफ में हरकर के एंसर बताईए, कुश्चन हम लिख रहे हैं, कि दो संपर्क तलों के बीच घरसन गुडांक, कुश्चन है, दो संपर्क तलों के बीच घरसन गुडांक, अंडर रूट तीन है, बीच के इस्थैतिक घरसन गुडांक, अंडर रूट तीन है, बीच के इस्थैतिक घरसन या, उनके बीच इस्थैतिक घरसन कौन क्या होगा, अगला कुश्चन देखिए, बगल में दूसरा कुश्चन भी लिख रहे हैं, अगला कुश्चन है, कि दो संपर्क तलों के बीच घरसन कौन गुडांक, दो संपर्क तलों के बीच घरसन कौन तीस अंस है, घरसन कौन तीस अंस है, तो उनके बीच घरसन गुडांक ज्यांद कीजिए, जल्दी से दोनों कुश्चन बताइए, यहां दो संपर्क तलों के बीच घरसन कुडांक दिया जया है, घरसन कौन गुडांक को हम लोग किस से लिखते हैं, मुवियस से लिखते हैं, और हमें इस्थैTION घरसन कॉन यहांद करना है, जिए थीटा का मान यहांद करना है, तो क्या करेंगे, आपको फार्मूला पता है, जो सोतर होता है, वो होता है, टेन थीटा बराबर मुवियस, μυ flames का मान कितना दिया गया है तो 10 theta बराबर under root 3 दिया गया है और under root 3 10 में किसका मान होता है तो 10 6 hëns और … फील बराबर आपका क्या आ जाएगा 6 h thumbs यहां पर जो इस्थेटिक धरसन कॉन्ड हो जाएगा वो कितने डिगरी तो वो हो जाएगा 60 degree इसमें से कितने लोगों ने मैसेज किया एक लोग भी नहीं दूसरा देखिए यहाँ पर दिया है थीटा का मान घरसन कोण है तो फार्मूला पता है 10 थीटा बराबर मिवियस होता है और 10 थीटा थीटा के अस्थान पर कितना है इसको जल्दी से नोट कर लेजिए उसके बाद लोग गतिक घरसन पर चरचा करते हैं चलिए अब आप लोग नोट कर लिए हूंगे तो अब हेडिंग लिखिएगा गतिक घरसन question नोट कीजिए अगले घरिंग है आपका गतिक घरसन गतिक घरचन क्या होता है तो जब वस्त में गति सील होती है तो उनके संपर्क सत्मों के मद जो घरचन कारी करता है उसे हम गतिक घरचन नाम देते हैं हमें लिखना है कि जब वस्त में गति सील हूं तो उनके संपर्क सताह के मद्य लगने वाले घरसन को गतिक घरसन कहते हैं जब वस्त में गति सील हूं तो उनके संपर्क सत्मों के मद्य लगने वाले घरसन को क्या नाम देते हैं गतिक घरसन कहते हैं जब वस्त में गति सील हूं तो उनके संपर्क सत्मों के मद्य लगने वाले घरसन को गतिक घरसन कहते हैं और गतिक घरसन भी आपका दो प्रकार का होता आपको बताया गया भी कि गतिक घरसन कितने प्रकार के होते हैं तो दो प्रकार का होता है गतिक घरसन कितने प्रकार का होता है तो गतिक घरसन दो प्रकार का होता है कौन कौन सा तो आप हेडिंग आप जल्दी से कमेंट करके बताइए गतिक घरसन दो परकार का कौन कौन सा होता आपको बताया गया एक सरपी और दूसरा लोटनिक या विल्लन घरसन तो चलिए दो प्रकार का होता है कौन-कौन सा तो पहला वाला ही लिखते हैं सबसे पहले नमबर एक सर्पी घरसाण सर्पी घरसाण अब बताए सर्पी घरसाण तो इससे सपस्ट हो रहा है सर्प किस प्रकार से चलता है बताए सर्पी घरसाण आप बताईए सर्प कैसे चलता है सरक्ते हुए आगे बढ़ता है या पहर से तो सर्पी घरसन उसी प्रकार सोगा जैसे सर्प चलता है कि सरक्ती हुई वस्तु या फिसल्ती हुई वस्तु के संपर्क सत्मों के मद्ध जो घर्सन कारे करता है उसे सर्पी घर्सन कहते हैं बिल्कुल सर्प की तरह तो आप लिखेंगे सरक्तिवी या फिसल्तिवी वस्तमों के संपर्क सत्मों के मद्धे सरक्तिवी या फिसल्तिवी सरक्तिवी या फिसल्तिवी वस्तमों के संपर्क सत्मों के मद्धे वस्तुमों के संपर्क सत्मों के मध्य लगने वाले घर्चन को लगने वाले घर्चन को सरक्तिवी या फिशल्तिवी वस्तुमों के संपर्क सत्मों के मध्य लगने वाले घर्चन को सरपी घर्चन कहते हैं सरपी घरसन कहते हैं इसको नोड करिए कि सरक्तिवी या फिसलतिवी वस्कुणों के संपर्क सत्मों के मद्य लगने वाले घरसन को अगला क्या था तो अगला था आपका लोटनिक घरसन गरसन का दूसरा प्रकार कौन सा था तो दूसरा था लोटनिक घरसन तो लोटनिक घरसन कहा कारी करेगा अगर सरक्ती और फिसलती वस्तू पर सरफी कारे कर रहा है तो लोटनिक घरसन कारी करेगा उसे हम लोग बोलेंगे लोटनिक घरसन तो लोटनिक घरसन के संपर के सपहों के मद्धे लगने वाले घरसन को लोटनिक घरसन कहते हैं लुड़क्ति वुई वस्तुमों के संपर्क सत्मों के मध्य संपर्क सत्मों के मध्य लगने वाले घरसन को लूटनीक घरसन करते हैं अब बताईए गेंद पर कौन सा घरसन कारे करेगा कमेंट करके बताईए गेंद पर कौन सा घरसन कारे करेगा अगर गेंद एक खुर्दरी तल पर आगे बढ़ रहा है तो सरकती हुई इवस्तु होगी या फिसलती हुई या फिलुड़कती हुई तो वहाँ पर आपका लोटनिक घर्चन कारे करेगा लोटनिक घर्चन कारे करेगा और लोटनिक घर्चन और कहा कहा कारे करता है तो आप बताएंगे जैसे बाल बीरिंग जिसे आप लोग साधारण भासा में bearing बोलते हैं कहाँ पर तो बाल bearing बाल bearing में कौन सा गर्षान कारे करता है लोटनिक गर्षान क्योंकि वो कैसी होती है लुढक भी रहती है और दूसरा होता है कंचा गोली जिसे कहते हैं तथा वाहनों के tire वाहनों के टायर हर चगहां पर लुड़कते हैं और जहां पर देखिए बारिस वगरा हुए रहती है काई जमी रहती वहां पर वाहनों के टायर फिसल जाते हैं तो आप बताते हैं कि वाहनों के टायर भी लुड़क रहे हैं इसलिए लोटनी घर्चन कारे कर रहा है और जहां पर कोई मान देजिए जैसे काई जमी हुई है तो वहाँ पर वाहनों के टायर में कौन सा घरसंड कारे करेगा तो वहाँ पर फिशल जाएगी वस्तो तो वहाँ सरपी घरसंड लग जाएगा ऐसे इसको समझते हैं अब चलिए ये तो हो गया अब घरसंड से हानिया देख लेत घरसंड से हानिया क्या क्या हानिया है गरसंड से उन पर चर्चा कर लेते हैं तो देखिए आपको पता है कि घरसंड के कारण सबसे पहले बात तो वहाँ नों के टायर जो होते हैं वो घिस जाते हैं और दूसरी बात पहला तो वहाँ नों के टायर घरसंड के कारण क्या होते हैं घिस जाते हैं और दूसरा मान लेजिए कोई मसीन है जो लगातार चलती रहते तो घरसंड के कारण मसीन के भी कल पुरजे घिस जाते हैं यह आप लोगों ने पढ़ा है और दैनिक जीवन में देखा भी होगा कि मसीनों के कल पुरजे घरसंड के कारण ही घिस जाते हैं और वहाँनों के टायर आपके जो स्लीपर होती है वह भी नीचे की और घिस जाती है किस के कारण तो घरसंड के कारण यह सब घरसंड से होने वाली हानिया हैं जिनको हमें क्रम से लिख देना है तो यह सब आप लोग भी लिख सकते हैं तो घरसंड से हानिया सबसे पहला घरसंड के कारण वहाँनों के टायर जल्दी घिस जाते हैं दूसरी बात मशीनों के कल पूर्जे भी सी के कारण खराब होंगे तो घरसंड से ही मशीनों के कल पूर्जे घिस कर खराब हो जाते हैं घरसंड से ही मशीनों के मशीनों के कल पूर्जे घिस कर खराब हो जाते हैं गेस कर खराब हो जाते समझ में आया और तीसरा पॉइंट आप ये बता देंगे कि जब मसीन लगातार चल रही है तो गरम हो जाती है क्यों तो घरसन के करण मसीन जब गरम होगी तो उर्जा का कुछ भाग वहाँ पर गरमी यनि कि उस्मा के रूप में बाहर निकल जाता है उसका कारण क्या है तो घरसन तो यही बताएंगे घरसन के कारण मसीनों की उर्जा का महत्वपूर्ण भाग घरसन के कारण मसीनों की उर्जा का महत्वपूर्ण भाग उर्जा का महत्वपूर्ण भाग किसके रूप में 6 हो जाता है तो उस्मा के रूप में 6 हो जाता है नीचे दिख रहा होगा कमेंट करेंगे बताइए एक बार हम चेक कर लेते हैं घरसाण से वानों के टायर घिस जाते हैं चलिए क्लियर है दूसरा घरसाण के नकारात्मक पच्छ आपने देख लिए अब चलिए घरसाण के कुछ सकारात्मक पच्छों पर चर्चा कर लेते हैं यानि कि घरसाण से हमें क्या-क्या लाब हो सकते हैं तो घर्षंट से हानियों के बाद, आप भेढिंग लिखेंगे, घर्षंट से लाभ. ये आपका नकारात्मक पच्छ था यानि की हानिया हो रही थी और लाब में अप सकारात्मक पच्छ आप देख रहे हैं तो इससे क्या-क्या लाब हो सकते हैं तो सबसे पहला तो आप यही बताएंगे कि घर्षण के कारण ही हम पैदल चल पाते हैं क्या बताएंगे घरसण के कारण आप पैदल चल पाते हैं घरसण के कारण आप पैंसे लिख पाते हैं और भी बहुत कुछ हैं जो हम लोग यहां पर देखेंगे कि सबसे पहले तो आप घरसण के कारण ही पैदल चल पाते हैं या आप ऐसे लिखिए कि घर्चन के कारण ही पैदल चलना संभव है पैदल चलना संभव है दूसरा आप बताईए अगर घर्चन ना होता तो क्या लिख पाते आप पेन फिसलती और फिसल कर पेन अच्छे ढंसे ना चल पाती इसलिए आप बताएंगे घर्चन के कारण ही हम पेन से लिख पाते हैं पहला हो गया कि घर्चन के कारण पैदल चलना संभव है और घर्चन के कारण हम पेन से लिख पाते हैं और घर्चन के कारण ही वाहनों के टायर फिसलते नहीं है याद रखियेगा गर्चन के कारण ही वाहनों के टायर फिसलते नहीं है अब घर्चन करने की कुछ विधिया होंगी कुछ बढ़ाने की की विधिया होंगी की गर्षण कम करने की विधियां गर्षण कम करने की क्या-क्या विधियां हो सकती हैं अभी आपको बताया गया कि बाल बीरिंग के प्रियोग से घर्षण को हम दोग परिवर्तित कर सकते हैं बाल बीरिंग के प्रियोग से सरपी घरसान को लोटनी घरसान में क्या कर सकते हैं परिवर्तित कर सकते हैं तो यहाँ पर सबसे पहला लिखेंगे बाल बीरिंग के प्रियोग द्वारा बाल बीरिंग के प्रियोग द्वारा बाल बेरिंग के परियोग द्वारा तो आपको बताया गया कि इस युक्ति का परियोग करके हम लोग सरपी घरसन को लोड़नी घरसन में परिवर्तित कर सकते हैं सरक्ति वही वस्तो को लुड़क्ति वही वस्तो में परिवर्तित किया जा सकता है तो बाल बेरिंग के प्रियोग द्वारा आप क्या बताएंगे कि इस युक्ती का उप्योग करके सर्पी घरसण को सर्पी घरसण को किसमें तो लोटनिक घरसण में परिवर्तित परिवर्तित सर्पी घरसण को किसमें परिवर्तित किया जा सकता है अईसा क्यों किया जाता है बताएंगे आप जानते हैं क्योंकि सर्पी घरसण लोटनिक घरसण से अधिक होता है यनि कि आप इसका उल्टा भी बता सकते हैं क्योंकि लोटनिक घरसण का मान सर्पी घरसण की तुलना में बहुत कम होता है तो इस युक्ती का उप्योग करके सर्पी घरसण को लोटनिक घरसन में परियोग किया या परिवर्थित किया जा सकता है चुंकि लोटनिक घरसन सरपी घरसन की तुलना में बहुत कम होता है बहुत कम होता है इस युक्ति का उप्योग करके सरपी घरसन को लोटनी घरसन में परिवर्थित किया जा सकता है चुकि लोटनी घरसन सरपी घरसन की तुलना में बहुत कम होता है अताह बाल बेरिंग का प्रयोग करके संपर्क सत्मों के मद घर्सन काफी कम किया जा सकता है अता है बाल बेरिंग के प्रियोग से घर्सन को काफी कम किया जा सकता है या संपर्क सत्मों के मद्ध है संपर्क सत्मों के मद्ध है घर्सन काफी कम किया जा सकता है इस युक्ति का उप्योग करके सर्फी घर्सन को लोटनी घर्सन में परिवर्ति किया जाता है चुकि लोटनी घर्सन और सर्फी घर्सन की तुलना में बहुत कम होता है अताहा बाल वेरिंग के प्रियोग से संपर्क सतों के मद्य के घरसन को काफी ज़दा क्या किया जा सकता है कम किया जा सकता है और यही हम पढ़ रहे हैं कि घरसन को कम करने की विधिया दूसरा क्या होता है तो आप जानते हैं कि हम लोग घरसन कम करने के लिए इसने हक का प्रियोग भी करते हैं तो सब कुछ क्लियर दिखाई दे रहा है चलिए नमबर दो में आप क्या लिखेंगे किसके प्रियोग द्वारा तो दूसरे में आप लिखेंगे इसने हक के प्रियोग द्वारा इसने हक के प्रियोग द्वारा इसनेहक क्या होता है तो आप जानते हैं जो मसीनों में तेल डाले जाते हैं उन्ही को इसनेहक नाम दिया जाता है तो इसनियाक ग्रेश वगरा होती है इन सब को मिला कर हम लोग इसनियाक का नाम देते हैं तो इन सब के प्रियोग द्वारा घरचन कैसे कम किया जाता है जिसमें एक दूसरे पर घिसकर चलने वाले दो परतों के बीच किसी उपयुक्त पदार्थ या द्रो की एक परत बना दी जाती है जैसे दो संपर्क सता जब घिसकर चल रहे हैं तो उनके बीच या तो गिरिश की एक परत बना देंगे या फिर किसी इसनियाक या किसी तेल की एक परत बना देते हैं तो इस युक्ति को हम लोग इस निहा का नाम देते हैं तो आप यहाँ पर लिखेंगे इस निहा के एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें इस निहा के एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें एक दूसरे से घिस कर चलने वाले एक दूसरे से घिस कर चलने वाले इसमें हागत एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें एक दूसरे से घिस कर चलने वाले या चलने वाली दो पर्तों के बीच किस की चीज की या तो ग्रीज की या फिर किसी विशेश द्रौ की एक पर्त बना दी जाती है दीज ग्रीज या उप्योक्त तरल पदार्थ की एक पर्त बना दी जाती है ये इसमें हागती प्रक्रिया होती है तो आप बताएंगे इसमें हागती एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें एक दूसरे के उपर घिस कर चलने वाले या चलने वाले दो पर्तों के बीच ग्रीज या उप्यूख्त तरल्पदार्थ की एक परत बना दी जाती है जिससे संपर्क सतहुं के उभार एवं गर्त भर जाते हैं क्या होगा जिससे संपर्क सत्मों के उभार हुआ गर्थ भर जाते हैं इस निया के एक ऐसी पग्रिया जिसमें एक दूसरे के उपर चलने वाली घिसकर चलने वाली दो परतों के बीच या तो गेस लगाएंगे या उप्युक तरल पदार्त जिससे इंजिन आयल कहते हैं कि एक परत बना दी जाती है जिसे संपर्क सतों के उभार योन गर्थ भर जाते हैं तथा सता अपेच्छा क्रित आधिक चिकनी हो जाती है तथा सता अपेच्छा क्रित आधिक चिकनी हो जाती है आप लोग साथ में लिखते चलिएगा सता क्या होती है तो आपकी जो सता है वो अधिक चिकनी हो जाती इस परकार मसीन के उन कल पूर्जों को जो की एक दूसरे के उपर घिस कर चलते हैं इस परकार से क्या करते हैं तो आप बताएंगे इस परकार मसीन के उन कल पूर्जों को मसीन के उन खल पुरजों को जो एक दूसरे से घिसकर चलते हैं घिसकर चलते हैं उनके बीच नीचे दिख रहा है घर्सन काफी कम किया जा सकता है घर्सन काफी कम किया जा सकता है जिसमें एक दूसरे से घिसकर चलने वाले दो पर्टों के बीच घृतरली जैसे इंजिन आयल की एक परत बना दी जाती है जिससे उसमें जो संपर्क सता होती है उसके बीच आये उभारेवं गर्थ भार जाते हैं और सता पेच्छाक्रित अधिक चिकनी हो जाती है इस प्रकार मसीन के उन कल पूर्जों को जो एक दोसरे से घिस कर चवते हैं उनके बीच घरसन काफी कम किया जा सकता है और तीसरा इसी में आ जाता है तीसरा आ जाता है कि पालिस करके भी घरसन को कम किया जा सकता है पालिस करके भी घरसन को क्या कर सकते हैं तो कम कर सकते हैं तो तीसरा आप लिखिएगा तीसरा पॉइंट पालिस दौरा पालिस करके किसी चीज़ को चिकना बनाया जाता है और जब कोई चीज़ चिकना बनेगा तो उस पर घरसन क्या होगा कम हो जाएगा तो उसी चीज़ को हमें बताना है कि संपर्क सत्हों को जैसे जैसे चिकना किया जाता है उनके बीच का जो घरसन होता है वो क्या होता है कम होने लगता है वैसे वैसे घरसण क्या होने लगता है कम होने लगता है प्रन्त सता को एक सीमा से अधिक चिकना कर दें तो घरसण कम होने की वज़ाए फिर से बढ़ने लगता है तो एक सीमित मात्रा में चिकना करके या पालिस करके उस सता को भी या उस सतापर के घर्समर को भी कम किया जा सकता है तो आप बताएंगे पालिस करके तो इसमें संपर्क सतों को जैसे जैसे चिकना किया जाता है संपर्क सत्हों को जैसे जैसे चिकना किया जाता है वैसे वैसे क्या होगा घरसन कम होना शुरू हो जाता है तो आप बताएंगे कि संपर्क सत्हों को जैसे जैसे चिकना किया जाता है उनके बीच घर्सन बाल वैसे वैसे कम होता जाता है उनके बीच गर्सन बाल वैसे वैसे कम होता जाता है जैसे जैसे चिकना करेंगे वैसे वैसे घरसन कम होता जाता है प्रन्तु यदि सता को एक सीमा से अधिक चिकना कर दें प्रंतु यदि सता को प्रंतु यदि सता को एक सीमा से अधिक चिकना कर दें, एक सीमा से अधिक चिकना कर दें, तो घरसन कम होने की बजाए बढ़ने लगता है, प्रंतु यदि सता को एक सीमा से अधिक चिकना कर दें, तो घरसन कम होने की बजाए, क्या होने लगता है, बढ़ना शुरू हो जाता है, अता सत्म को एक निश्चित सीमा के भीतर चिकना करके, घरसन को घाटाया जा सकता है, घरसन बल को कम किया जा सकता है, यह है टॉपिक, चलने वाले सत्मों के बीच एक या तो ग्रीज की या फिर इंज्या नायल की परत बना दी जाती है, जिससे संपर्क सत्मों में उभार एवंगर्थ भर जाते हैं, एवंग इससे सता अपिछा की अधिक चिकनी हो जाती है, और मजीश परकार मशीन के उन कालपूर्जों को जो कि एक दोसरे के उपर घिस कर चलते हैं, उनके बीच घरसन काफी कम हो जाता है, तिसरा, पालिस करके तो संपर्क सत्मों को जैसे जैसे चिकना बनाया जाता है, वैसे वैसे उनके बीच घरसन कम होने लगता है, और यदि सकाह को एक सीमा से अधिक चिकना कर दें, तो घरसन कम होने की बजाए बढ़ना शुरू हो जाता है, सत्मों को एक निश्चित सीमा तक चिकना करके उनके बीच के घरसण को काफी कम किया जा सकता है अब घरसण बढ़ाने की छोटी सी दो विधिया है इनको देख लिजिए घरसण बढ़ाने की विधिया घरसण बढ़ाने की विधिया अब घरसन कैसे बढ़ा सकते हैं यदि हमें घरसन को बढ़ाना है घाटाने के लिए तो आपने देख लिया कि बाल बीरिंग के प्रयोग से इसनेह diferencia के प्रयोग से और पालिस करके तो घरसन बढ़ाना है तो नंबर एक आप देखिए जो जूते होते हैं उनमें गोटियां लगाई जाती है घरसन बढ़ाने के लिए ताकि वो खिश लेना तो घरसन बढ़ाने के लिए जूते चपल आरी में गोटियां बनाई जाती है घरसन बढ़ाने के लिए जूते चपल आरी में गोटियां बनाई जाती है गोटियां बनाई जाती है पहला हो गया है कि घरसन बनाने के लिए जूत्य चप्पलादी में गोटिया बनाई जाते हैं, दूसरा जैदी घरसन बढ़ाना है तो उन तल को खुरदरा कर देंगे, तो घरसन बढ़ाने के लिए तल को हलका खुरदुरा, तल को हलका कैसा कर दिया जाता है, तो खुरदुरा, कर दिया जाता है ये घरसंड आपका complete हो गया आप एक बार comment करके बताएए इसमें किसी को अगर कोई समस्या हो तो जल्दी से आप लोग comment करके बताएए और सब लोग बताएए क्या आप लोग सब कुछ note कर लिये हैं या नहीं बताईए कि आप लोग नोट कर लिए हैं तो इसको कंप्लेट कर लिएगा देखिए घरसन बढ़ाने की दो विदियां घरसन बढ़ाने के लिए जूते चप्पलाज में गोटियां बनाई जाती है और तल को हलका सा खुर्दुरा बना दिया जाता है इस परकार से घरसन को आते रही हैं एक बार अच्छा सा कमेंट करके बताईए आपको क्लास कैसी लगी उसके बाद फिर हम लोग सेशन को समाप्त करते हैं अगले सेशन में हम लोग अगले चैप्टर के साथ मिलेंगे और जो लोग अभी तक सेशन में जुड़े हुए हैं तो सेशन जरूर कर देंगे तथा साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे चलिए हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाए